आटो मोबील सेक्टर में करांती लाने के लिए पूरे देश में समय काम चल रहा है और परधान मंत्री नरेंदर मोदी और तमाम राज्ये की सरकारें समय ये फोकस कर रही हैं कि सडकों पर जो है वो जादा ईवीकल्स आए दो हजार बाइस तक तो उसको लेकर टू वीलर कंप इलेक्रिक बाइक बना के त्यार की है जो कि 3-4 घंटे चार्ज होने के बाद लगबग 60 किलोमेटर चलती है कित्ती मेहनत लगी है बाइक बनाने में और क्या कुछ पूरजे इसमें यूज किये गए क्या टकनॉलजी यूज की गई यह हम छातरों से बात करेंगे हमें इसके लेने को त्यार होगी इस पर भी जम्मू का पॉलिटेक्निक कॉलेज राज्य भर से चातर यहां आते हैं पढ़ने के लिए और अलग-अलग यहां पर कोर्सिस करके कुछल डिग्रियां लेकर यहां से निकलते हैं यहां के चातरों में यह उफलब्दी है कि जो भी वो बीड़ा उठाते हैं उसे पूरा करके दिखाते हैं ऐसा ही कारणावा यहां के चातरों ने किया आटो मोबील सेक्शन के जहां पर उन्होंने एक इलेक्ट्रिक बाइक बनाई है जो की बैटरीस से चलती है और एक मोटर उसमें लगाई गई है चातरों ने इस बाइक को बनाने में काफी मेनत की है और उसमें इन्होंने अपनी दिल्चस्पी दिखा कर इसे पूरा किया है हमने भी ये जानने की कोशिश की कि किस तरह से ये बाइक चलती है और क्या इसकी परफॉर्मेंस है चलाने पर इस बाइक की बिल्कुल आवाज नहीं आती है और एकदम हलकी है हलाकि छात्र जो है अब इसका आगे इसका जो स्तर है वो बढ़ा रहे हैं और उनके टीचर जो है वो अलगलग मोटर्स इस पर प्रियोग कर रहे हैं अलगलग टेकनालोजी यूज कर रहे हैं और छात्रों को बता रहे हैं कि कैसे इसकी रेंज बढ़ाई जाए अपनी दिल्चस्पी दिखाते हुए छात्र लगे हुए जोटे हुए और कोशिश कर रहे हैं कि वो इस तरह की बाइक के अलावा फोर विलर कार भी बनाए यह चात्र काड़ी अब बनके कंप्लीट है और जल्दी यह चात्र इसे चलाएंगे भी प्रिंसिपल अरुन बमोतर साब वो भी यहाँ पर मौझूद है सर सबसे पहले मैं आप से जाना जाओंगा छात्रों की किरी मेहनत रहती है और एक रेवल्यूशन लाने की तियारी कर रही है कि अंदर सरकार भी की इविकल्स जो है वो शड़कों पर आजाए चाहे वो टू विलर्स हो हो चाहे फोर विलर्स हो है है वी विकल्स हो तो यह चात्रों की मेहनत है जो सामने दिख रही है कितना प्रयास लगा और कॉलेज कि इसका उन्होंने कितना समय दिया आप लोगों कितनी मिलत रही है यह साब ने खुदी कहा कि यह गौर्मेंट आव इंडिया की एक इनिशेटिव है कि इस तरह के आटो मोबिल इंडेस्ट्री में इस तरह की बाइक सिस तरह की वीकल्स आने चाहिए जो इन्वार्मेंट के पॉइंट आफ यू से देखा जाए या एकॉनमी के पॉइंट आफ यू से दिखा जाए तो हमारी सुसाइटी में इसका बेनेफिट हो तो इसी के मद्द्धे नजर में हमारे आटमोबील इंजिनिंग के स्टूड़ेंट हैं यहां पर इन्होंने ये एक बाइक बनाई है बि जिए बच्चे को हम हैंड सुन ट्रेंग देते हैं यहां पर आरजी ट्रेंग लेंग कि दूछ अब striangi के बच्चों को मोटिवेट करने के लिए कि वह कुछ इन्वेट का रेख गुपता जी इन्हों ने एक याईडिया लाया है कि हम सरेक परानी बाइक लेकर बजार से कहीं उसको मॉडिफाइ करेंगे, उसमें हम इंजिन को रिमूव कर देंगे, ताकि हमारी एक जो एक, बिल्कुल इन्वार्मेंट फ्रेंड ली एक बाइक बन जाए, तो इसनों ने इसमें चेजीज को भी रिमूव किया है, ताकि बैलंसिंग भी प्रॉपर रहें, और इनको कम से क हम तीन-चार मेने का टाइम लिया है, तो फाइनल सिमिस्टर के स्टूनेट्स ने मिलके ये बाइक बनाई है, इसकलिए मैं को काफी एप्रिशेट करता हूँ, इनको शुब कामना भी देता हूँ बच्चों को, कि इस तरिके से ये काम करें, ताकि हमारे सुसाइटी के और कोशिश कर रहे है कि इसकी और जो वेट है, इसको उठाने की शमता बढ़ाई जाए या फिर इसकी चार्जिंग बढ़ाई जाए, क्या कुछ इस बाइक में है आप थोड़ा बताईए इसको अब, तो बेसिकलिए ये बाइक बनाने का मोटिफ यही था कि हम पॉलिशन क कर सके, दो तरह के पलूशन इससे कम होते हैं, एक एर पलूशन और दुसरा नौइस पलूशन, नौइस पलूशन ऐसे कि अगर इंजन चलता है तो वो अपने एक्जास्ट या फिर कुछ लोग बोटे जो अपने इसको अपने एक्जास्ट पर मॉडिफिकेशन लाते हैं, हमने इसमें 12 वोट की चार बैटरी यूस की हैं जो की 36 एमपेर्स की हैं तो यह तोटल आउटपुट फॉर्टी एट वोल्ट का देते हैं इस बाइक में हमने एक एक कन्वर्जन केट यूस की है जिसकी वज़े से हमने इसका इंजन निकाल के इसमें मोटर लगा दिया और जो कंट्रोलर है उसके थुरू सारा जो बैटरी का आउटपुट है वो मोटर और बाकी लाइट वगेरा में जाता है इस तरह की मार्कीर में और भी बाइक साभी एक नई कंपनी है रिवॉल्ट करके वो भी निकाल रही है तो आप लोगों का आगे फोकस है कि जिसना यी वीकल आ रहे हैं एलेक्टिक वीकल आ रहे हैं तो कुछ और आप लोग इसमें अपना इंट्रड्यूस करें अपने कॉलेज की तरफ से इस पर आसे कुछ पाइपलाइन में है प्रोजेक्ट अपनी है बट हमारे प्रोजेक्ट आगे फोर वीलर तक भी फॉरवर्ड हो सते हैं हम फ हमारे जो फोर वीलर्ड है उनीका एमेशन पाल्यूशन में सबसे जादा है पर अगर हम फोर वीलर्ड में भी कंवर्जन के यूज करके उसमें इंजिन हटा दे तो फोर वीलर्ड की एमेशन सबसे कम हो जाएगी यह बहुत बड़ी बात है कि जिस तरह से बहुत सारे कॉलि कर वनाता है जिस तरह से इसका एक प्रॉस्टीजर होता है प्रॉपर लेकिन प्रथानमंत्री का नरेंदर मोदी का सपना और तमाम कॉलेजिज एडूकेशनल इंस्टूशन्स हैं वो इस पर फोकस कर रहे हैं कि वो जादा अपने बचों को आटो मोबील सेक्शन्स में जो पेट्रोल की खपत है उसे कम की जाए और एक स्वच्छ वातावरन जो है पूरे देश में बन सके विडिजनिस परवन शर्मा के साथ खौईश प्रियाट स्टेट टाइम्स जबो